नमस्कार, मैं Dr Gopa Chakrabarti मेरे चैनल पे आपका स्वागत करती हूँ। Track Singing को लेकर आपके मन में इतने सारे क्वेश्चंस हैं और मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि आपके सारे प्रश्नों के जवाब दूँ, जितना मेरे से आता है या जो मुझे समझ में आता है। Track Singing के ऊपर मैंने एक जो वीडियो बनाया था जो आपको बहुत अच्छा लग रहा है, आप लगातार देख रहे हैं, बहुत सारे कमेंट्स दे रहे हैं कि Track Singing में आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है। उसमें से एक पॉइंट ये भी था कि कैसे गाने आप उसमें चॉइस कर सकते हैं या आपको कैसे गाने लेना चाहिए। ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, लोग समझते नहीं हैं और इसको बिना सोचे समझे गाना शुरू कर देते हैं, मतलब गाना चॉइस कर लेते हैं और स्टेज में गाने के लिए सोचते हैं। कभी-कभी वो अचीव कर पाते हैं, कभी-कभी अचीव नहीं कर पाते हैं, तब उनको बहुत बुरा लगता है। तभी उनके मन में ये क्वेश्चन आता है कि यार ये गाना क्या सही था। पहले आपको देखना है कि आपकी कैपेसिटी क्या है। मैं यहाँ पर सीखने की ना सीखने की बात नहीं कर रही हूँ। कई लोग ऐसे होते हैं कि जो बिना सीखे भी बहुत अच्छा गाते हैं। और सीखना मतलब Karaoke गाना सीखना, कोई सीखना लोग मानते नहीं हैं, क्योंकि सीखना मतलब ClassicalMusic को ही मानते हैं सीखना। पर अगर कोई ओनली Karaoke Singing करना चाहे या फिल्मी सॉन्ग गाना चाहे तो उसके ऊपर भी वो लगातार मेहनत कर सकते हैं। लेकिन कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं जिसको उनको ध्यान रखना है। उसमें से एक है सिलेक्शन ऑफ सॉन्ग या गीत चयन। आप कौन सा गीत ले रहे हैं, बहुत प्रिलिमिनरी है। अगर आप मेल है तो आप मेल सॉन्ग्स लेंगे, फीमेल है तो फीमेल सॉन्ग लेंगे। पहले आपका जो आवाज़ का टेक्सचर है ना, उसको आप एक बार परख लीजिए। देखिए, मैं अगर फीमेल की बात करूं जिनका आवाज़ थोड़ा बेस है, थोड़ा मतलब बहुत ऊंचा ऊंचा नहीं है, थोड़ा मोटा है, थोड़ा सा नॉर्मल वॉइस है, उनको बहुत हाई पिच के गाने नहीं लेना चाहिए। सेम होता है बॉयज़ के लिए या जेंट्स के लिए भी, मेल के लिए भी। उनको अरिजीत बहुत पसंद है, उनको किशोर कुमार बहुत पसंद है, ले, लेकिन उनके जैसे उनका आवाज़ का रेंज ही नहीं है, तो फिर मुश्किल होता है वो आ, मतलब गानों को निभाना। आजकल ऐसा हो रहा है कि हर गानों का आपको लगभग ट्रैक, मतलब आपके आवाज़ के हिसाब से ट्रैक मिल जाता है। वैसे बहुत इजीली तो नहीं मिलता है, जैसे कि मानो कि आप कोई भी अरिजीत सिंह के गाने लिए या कोई भी गाने लिए, तो आपको लग रहा है कि ये जिस स्केल में उन्होंने गाया है वही स्केल में हम गा देंगे।
जो कि पॉसिबल नहीं है। तो फिर स्केल है थोड़ा सा कम करके या आपके हिसाब से करके उसको आपको प्राप्त करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं से तो आपको लेना पड़ेगा। आजकल स्टार मेकर में बहुत लोग गाते हैं, पर स्टार मेकर के बहुत सारे लिमिटेशंस है। स्टार मेकर को आप डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, मतलब स्क्रीन रिकॉर्डिंग अगर आ, करे तो वो कुछ लोग बोलते हैं कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, उसमें भी बहुत मुश्किल है। आप जा ले दे के एक आध गाना कर सकते हैं, दस बारह गाना तो नहीं कर सकते। करेंगे भी तो उसके लिए काफ़ी आपको मेहनत करना पड़ेगा, मतलब पहले आपको देखना पड़ेगा कि भाई कौन सा स्केल में मेरा गाना जा रहा है, उस स्केल में आप कई बार उसको गाना है, उसके बाद उसका स्क्रीन रिकॉर्ड करना है, उसको प्रिजर्व करना है। फिर आप ऐसे ही अगर फ़ोन पे लेंगे तो फ़ोन भर जाता है, फिर उसको आपको कहीं मतलब जैसे गूगल ड्राइव है, ये मतलब इतना भी आसान नहीं है। जो लोग करना चाहें बहुत लंबा चौड़ा प्रोसेस करके कर सकते हैं, नहीं तो आप किसी आ, मतलब प्रोफेशनल जो बनाते हैं, जैसे ट्रैक बनाते हैं, उनको आप संपर्क करिए। अब उनको संपर्क करने से वो मुफ्त में तो करेंगे नहीं, तो आपको पैसा देना पड़ेगा। फिर उसके लिए भी आपको किसी ना किसी एक्सपर्ट्स के साथ बैठना पड़ेगा। आप ऐसा तो नहीं बोल सकते हैं वो जो बनाते हैं उन लोगों को कि मेरे हिसाब से बना देना, तो मेरे हिसाब से क्या बनाएंगे वो? आपको ही बोलना पड़ेगा भाई जो ओरिजिनल है उससे एक स्केल नीचे करना है या दो स्केल नीचे करना है या एक स्केल ऊपर करना है, तो वो भी काम आपको किसी ना किसी एक्सपर्ट का हेल्प आपको लेना पड़ेगा। वो हुआ, ये तो हुआ सिर्फ स्केल की बात। एक और बात होती है कि आपकी आवाज़ की फिरत कैसी है, आपके आवाज़ में क्या मुर्कियाँ है, क्या आपका आवाज़ अभी फ्लैट है। पहले ना आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा अपना जो भी आवाज़ है। ऐसा नहीं है कि आप सपना मत देखिए, आपका आवाज़ अभी फ्लैट है, इतना ज़्यादा काम वाला नहीं है, आपके आवाज़ में इतने ज़्यादा मुर्की उर्की नहीं आता है, और आप सोच रहे हैं कि भाई मैं, मैं मन्ना डे का लगा चुनरी में दाग गाऊंगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है। बहुत अच्छा लगना और उस गीत को निभाना पूरा अलग है। अगर आप कोई क्लासिकल बेस्ड गाना चाहते हैं तो फिर आपकी आवाज़ में वो क्लासिकल का होना ज़रूरी है ना। क्या आप एक राग अच्छे से गा सकते हैं? क्या कुछ ताने आपके आवाज़ में आता है? क्या आप अच्छे से आलाप लेते हैं या आलाप ले सकते हैं? अगर नहीं आता है तो सिंपल गाने आपको चूज करना पड़ेगा। तो आप जिस अवस्था में हैं, आपका जो कंडीशन है, आवाज़ की कंडीशन है या जो भी आपका सीखने का कंडीशन है, इसके हिसाब से आपको गाना लेना चाहिए। फिर होता है कि भाई आपका पर्सनालिटी, कभी-कभी ना कुछ लोग बड़े चुलबुले होते हैं, खूब चुलबुले होते हैं, मतलब इतना गंभीर मिजाज के नहीं होते हैं, तो उनको ना कुछ चुलबुले टाइप के गाने सूट होता है। और जो थोड़ा गंभीर प्रकृति के होते हैं, बड़े सीरियस, मतलब वो थोड़ा हेमंत कुमार जैसे गाना लेंगे और उसको निभाएंगे। लेकिन ऐसा भी नहीं है, अगर आप बहुत सिंसियर है, बहुत सीरियस है, तो आपके आवाज़ में वो चुलबुले वाली गाना आएगा नहीं, ऐसी बात नहीं है। वो तो अपने आप को हम चेंज करते हैं। जैसे कि जो कैरेक्टर को निभाते हैं फिल्म में वगैरह में, तो वो हर आ, मतलब शख्सियत, हर आदमी वैसा नहीं होता है एग्जैक्टली जैसा वो किरदार निभा रहा है, वो कुछ कुछ अपने आप को चेंज करता है। लेकिन उसमें भी आपको मेहनत तो करना ही करना है। अगर मानो आपकी आवाज़ इतना फ्लेक्सिबल नहीं है, तो आपके रियाज के माध्यम से हो, ग्रूमिंग के माध्यम से हो, वो आवाज़ का लेवल आपको पहुंचाना है। इसके बाद आता है कि सिचुएशन। मानो कि आपने एक कॉर्पोरेट शो कर रहा है, जैसे आपके ऑफिस में कुछ प्रोग्राम हो रहा है, जैसे एनुअल डे वगैरह होता है, और उसमें आप देख रहे हैं कि सब यंग जनरेशन्स है, उसमें कुछ एकदम जैसे आ, क्या बोलते हैं ना कि सीरियस गाना लेंगे, एकदम क्लासिकल बेस लेंगे, वो चलेगा ही नहीं, लोग सुनेंगे ही नहीं। तो यहाँ पर भी आपका जो दिमाग है वहाँ पर रखना पड़ेगा, भाई वो सिचुएशन क्या है, मैं गाना जो लूँ या गाना मैं गाऊँ, इतना मेहनत मैं करूँ, एक गाने के पीछे बहुत सारी मेहनत होती है, वो सब मैं मेहनत करूं, लेकिन मैं पूरा मेरा एफर्ट लगा के मैं उस सिचुएशन में गाऊं और लोग तो सुन ही नहीं रहे, आपस में बातें कर रहे हैं। आप कितने भी अच्छा गाए गाना क्यों ना गाएं, कितने भी आपने मेहनत वाला गाना, बहुत फिरत वाला गाना, सब कुछ है गाने में, लेकिन लोग सुनेंगे नहीं। वहां पर एकदम जो चालू चीला गाना होता है या बहुत लोग सुने हुए होते हैं, वैसे गाने ही चलेगा। एक बात मैं कह दूं कि कभी-कभी ऐसा होता है, जैसे मानो आपको लोग जानते नहीं हैं, पहचानते नहीं हैं, आप गए हैं, लोग तो आपको देखना भी पसंद नहीं करेंगे। आप मानो कि आपके बाद कोई अच्छे आर्टिस्ट आने वाले हैं, तो लोगों का आंखें तरस आ जाता है कि भाई वो आर्टिस्ट कब आएगा। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि जूनियर आर्टिस्ट से आ, मंच को पहले गर्म करते हैं, हम लोग उसको बोलते हैं मंच को गर्म करना, तो जूनियर आर्टिस्ट जो भी आगे पीछे उनको मिल जाता है तो चलो एक गाना गा दो। कभी-कभी वो आर्टिस्ट भी बहुत कमाल कर जाता है। कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि जो बाद में जो एस्टेब्लिश आर्टिस्ट आने वाले हैं ना, उनको वो फीके पड़ जाते हैं, उसके पहले जो जूनियर आर्टिस्ट गा के गए वो कमाल का गा के गए हैं। लेकिन वो जो बात है ना, ये आपका सॉन्ग सिलेक्शन, आपका प्रेजेंटेशन, उसके ऊपर निर्भर करता है। मैं जो टॉपिक में आज बात कर रही हूँ कि भाई सॉन्ग सिलेक्शन, मैं आपको एक बात बताऊं, अगर आप सिंसियरली गाना गाना चाहते हैं, सिंसियरली करना चाहते हैं, तो आपके तिजोरी में 15 से 20 गाने होना चाहिए।
मैं ये Track Singing की बात कर रही हूँ क्योंकि आज मेरा जो टॉपिक है वो Track Singing की बात है भाई, कि कैसे ट्रैक हमें लेना चाहिए, कैसे गाने हमें चॉइस करना चाहिए। उसमें कुछ गाने आप रखिए, अगर आपने अभी अभी शुरू किए हैं, जैसे मानो चार पाँच साल से शुरू किए हैं, बहुत सिंपल सिंपल गाना रखिए, कुछ गाने एटलीस्ट पाँच छः गाने बहुत सिंपल गाना रखिए। मैंने कई बार देखा है कई प्रोग्राम्स में बड़े बड़े अच्छे अच्छे गाना गा रहे हैं, लेकिन एकदम जो एकदम सिंपल गाना, जैसे कोई मतलब गणपति के उत्सव हो रहा है या दुर्गा पूजा के उत्सव हो रहा है, कोई ऐसे तो अच्युतम केशवम लोग गा रहे हैं और लोग बड़े ताली दे दे के उसको सुन रहे हैं, बड़े एंजॉय करके गा रहे हैं, उसके साथ साथ गा रहे हैं। तो वो गाना में क्या है, वो तो बच्चों का गाना है, लेकिन उस गीत का जो प्रेजेंटेशन है और आप जिस तरीके से लोगों के साथ कनेक्ट करवा रहे हैं तो लोग बहुत एंजॉय करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिंपल गाने लेने से आपका जो परफॉर्मेंस है उसको कोई नीचा दिखाएंगे, नहीं, आप उसको किस तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं, परफेक्ट प्रेजेंट कर रहे हैं, वो इम्पॉर्टेंट है। आप एकदम भारी भरकम गाना लेके जब शुरुआत करें, शुरू में ही एक आध सुर ना लगे और ऊपर जाके तो सवाल ही नहीं उठता, तो फिर वो गाना पूरा फ्लॉप जाएगा, आपका जो मेहनत है ना वो पानी में जाएगा। इसलिए आप ऐसे कुछ गाने आप लिस्ट बनाइए, जिन जिन बातों को मैंने पॉइंट आउट किया है उस बात के आधार पे मैंने बहुत सारी बात इतने में कह दिया है कि कैसे गाने लेना चाहिए, तो उस तरीके से आप पूरा लिस्ट बनाइए, लिस्ट बना के उस उन गीतों के ऊपर मेहनत करिए। देखिए Track Singing में किस तरीके से हमें प्रैक्टिस करना है वो ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है और आपको कुछ हद तक तो पता ही है कि भाई उसको बहुत ज़्यादा सुनना है, उसके साथ गाना है, स्केल डिसाइड करना है, बार बार करके उसको मतलब प्रैक्टिस करना है, हमेशा स्क्रीन की को नहीं देखना है, आ, मतलब एक हाथ में पेज रखिए। देखिए ये जो मैंने वीडियो बनाया जिसकी बात मैंने पहले किया कि वो उसमें मैंने हर डिटेल बात करी है, अगर आपने नहीं देखा तो आप देख लीजिएगा। तो इस तरीके से अगर आप गीतों को चयन करके फिर उसके ऊपर मेहनत करके, देखिए मैं और एक बात कहना चाहती हूँ कि सिर्फ इत, ऐसा नहीं है कि आपने गीत भी चयन कर लिया, उसको प्रैक्टिस भी कर लिया और आप स्टेज पे चढ़ के गाने लगे। उसके पहले एक स्टेप है, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टेप है। आप घर पे तीन चार लोगों के सामने वही गाना को गा दीजिए। आप बड़े स्टेज में जाने के पहले एक बार इस तरीके का रिहर्सल होना चाहिए, क्योंकि जब हमारे आंखों के सामने ऑडियंस होता है ना, हाथ कांपने लगता है।
आप दरवाज़ा बंद करके मिरर के सामने या अकेले अकेले बड़े अच्छे से गाते हैं, बहुत खुश होके गा रहे हैं, आपको लग रहा है मैं बाहर जाके एकदम स्टेज को फाड़ दूंगा या फाड़ दूंगी, लेकिन जैसे ही आप देखेंगे आंखों के सामने आपको 10, 12, 100, 200 लोग होंगे और माइक होगा, बस हो गया, आधा कॉन्फिडेंस ऐसा ही लूज हो जाता है। इसलिए बाहर गाने के पहले आप 3-4 बार इस तरीके के अलग-अलग अपने फ्रेंड्स को बुला के सुना दीजिए, मम्मी पापा को बैठा कर सुना दीजिए, अगर कोई भी ना हो तो आपके जो घर के हेल्पर्स हैं उनको सामने बैठ कर बैठा के सुना दीजिए, उनको पूछिए कैसा लग रहा है। देखिए गाना कैसा हुआ है नहीं हुआ है आ, वो तो कोई भी कह सकता है। मतलब हमेशा मैं कहती हूँ कि मम्मी पापा जो आपको बहुत प्यार करते हैं शायद वो आपके मन रखने के लिए आपको बोल देंगे नहीं तुम बेटा तुम बहुत अच्छा गा रहे हो, लेकिन फ्रेंड्स है या ऐसे बाहर के लोग हैं, रैंडम कॉलेज लेवल के लोग हैं या ऑफिस के लोग हैं, तो वो आपको कहीं ना कहीं हाँ अच्छा तो हुआ है लेकिन ये जगह पर ना तुम्हारा थोड़ा अच्छा नहीं हुआ। आप खुद का रिकॉर्ड करिए, खुद का रिकॉर्ड सुनिए, आपको पता चल जाएगा, आप खुद ही जज कर सकते हैं हाँ नहीं नहीं यहाँ पर मेरा गलती हुआ है। तो इस तरीके से आप एक प्लान के साथ अगर उन गीतों को चयन करेंगे, उन गीतों को गाएंगे, तो आपका परफॉर्मेंस, आपका प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा होने वाला है। तो मुझे लगता है कि जो आपका क्वेश्चन था कि कैसे गाने हमको चूज़ करना चाहिए, आ, कुछ हद तक आपको समझ में आ गया होगा। इसके अलावा अगर आपको कुछ जानना है तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं कोशिश करूंगी मेरे तरफ से उन क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए। और आपके फ्रेंड सर्कल में आप इसको शेयर कर सकते हैं, क्योंकि आपके फ्रेंड्स भी तो Karaoke में गाते हैं या स्टेज शो करते होंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपके फ्रेंड्स भी इंटरेस्टेड हो सकते हैं। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि ऐसा ही वीडियोस मैं लाती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।